Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Patiyala Salwar की cutting और stitching सीखने वाले हैं। हम लोगों ने क्लास फोर में Patiyala Salwar की ड्राफ्टिंग देखा था, सेम वैसे ही हमको cutting करनी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमको कपड़े को डबल फोल्ड कर लेना है। डबल फोल्ड में हमको कपड़ा रख लेना है। अब हम इससे सेंटर पार्ट निकालेंगे। इसकी हमको सलवार की लंबाई लेनी होती है सबसे पहले। तो कितनी, जितनी भी हमारी सलवार की लंबाई है हम वो ले लेंगे। उसमें से हम सात इंच माइनस कर देंगे, क्योंकि हमारी सात इंच की बेल्ट बन के तैयार होगी, इसलिए हम माइनस कर देंगे, वो हमारे ऊपर लगेगी तो तो हमारी वो लंबाई में ही जुड़ के आएगी, इसलिए हमको इसको माइनस करना है। अब हम ऊपर से बिल्कुल ऐसे रखेंगे और अपने लंबाई का निशान लगा लेंगे। जितना भी लंबाई हमको लेना है सलवार में, उसमें से एक इंच प्लस करके लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अगर आप बॉटम मोहरी भी बना रहे हो इसी से तो आप तीन इंच प्लस करके लेना, लेकिन मैं अलग से बनाऊंगी इसलिए मैंने एक इंच प्लस किया है। अब हमको इसको चौड़ाई में नापना है, तो ये हमारा सेंटर पार्ट होता है, तो इसको हम चौदह इंच और पंद्रह इंच रख सकते हैं, लेकिन मैं ले रही हूँ चौदह इंच। तो ऐसे हमको निशान लगा लेना है और इसको कट कर लेना है, सेम जैसे हमने निशान लगाया है। लंबाई और चौड़ाई हमको ले लेनी है। अब ये मैंने कट कर लिया है। अब कट करने के बाद अब हम लोग जो कपड़ा बचा हुआ था उसको हम ऐसे पूरा ओपन करके फैला के रख लेंगे। इसको भी हम डबल फोल्ड में लेंगे। तो डबल फोल्ड में रखने के बाद इसकी भी हम लंबाई नाप लेंगे। जितनी लंबाई हमने सेंटर पार्ट अभी निकाला था जो चौदह इंच पंद्रह इंच वाला, सेम उतनी ही लंबाई हमको इसमें भी ले लेनी है। यानी कि अपने सलवार का में से जितनी लंबाई है उसका सात माइनस सात इंच हम माइनस कर देंगे बेल्ट के लिए और उतना ही ले लेंगे और निशान लगा लेंगे। तो ऐसे ही हमको पूरे कपड़े में लंबाई नाप लेनी है, नाप नाप के पूरे में निशान लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, ऐसे हमको पूरे लंबाई में निशान लगा लेना है। इसके बाद जो हमने डॉट मिलाया है इसमें से पूरे हमको ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन ड्रॉ करने के बाद एक साइड से जो हमने ये जो हमने लंबाई में कपड़ा नापा था उधर से ही हम इधर ऐसे डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और सेम अपोजिट साइड हम डेढ़ इंच पर उधर भी निशान लगाएंगे। तो उधर भी हम लगा लेते हैं। तो ऐसे ही जैसे हमने उधर डेढ़ इंच पर लगाया, डेढ़ इंच पर इधर भी हमको लगाना है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने ये सेंटर और वो सेंटर लगाया है सेम ऐसे ही तिरछी लाइन खींच लेंगे। जैसे ऐसे मैंने इंची टेप रखा है, इसमें से ही हमको निशान लगा लेना है पूरे में, जैसे मैंने लगा लिया। अब हमको ऐसे ही सेम cutting कर लेनी है इसकी।
ये देखो मैंने कट कर लिया है कपड़े को। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा बंद भाग है इसको भी हम कट कर लेंगे। ये मैंने कट कर लिया। अब हम ये वाली कली को एक कली को दूसरी कली में, यानी कि ये हमारी दो दो कली दोनों साइड है। तो फ्रेंड्स अब हम इन चारों कली को एक साथ में मिला के रख लेंगे, जैसे कि मैंने रख लिया है चारों कली को। अब हम इधर एक साइड कोने की तरफ से, जो बिल्कुल हमारा कोना है, इधर से हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। तो आपको जितना आसन रखना है, जैसे कि अगर चौदह इंच का रखना है तो सात इंच का हमारा बेल्ट में हो जाएगा। सात इंच हमको नीचे लेना होगा, उसमें से एक इंच हम प्लस करके लेंगे, आठ इंच लेंगे। तो ऐसे उधर से हमको लाइन बिल्कुल इंची टेप रखते हुए आना है। जहाँ पे हमको आठ इंच मिल जाएगा वहीं पे हम ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे पूरी। और ऐसे लाइन ड्रॉ करने के बाद अब हम इसको कट कर लेंगे। तो मैं इसको कट कर लेती हूँ। ये मैंने इसको कट कर लिया है। अब हमको कलियों को कैसे जोड़ना है ये एक बार देख लेते हैं। तो ऐसे सबसे पहले हमने जो चौदह इंच का कट किया था उसको बीच में लगाना है। साइड साइड में दो दो कलियां हमें लगानी है, यानी कि एक कली इस साइड में, एक कली उस साइड में। ऐसे ही हमें सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स अब हम लोग बेल्ट कट करेंगे। तो बेल्ट कैसे कट करते हैं, हमको सबसे पहले कपड़े को डबल फोल्ड में लेना होता है। इसके बाद अब हम जितनी भी हमारी कमर है उसका हम हाफ करके उसमें से चार इंच प्लस करेंगे। चार इंच क्यों प्लस करेंगे, क्योंकि हमें लूजिंग के लिए लेना होता है, बैठने उठने में दिक्कत नहीं होती है। इसके बाद अब हम ऊपर के साइड बेल्ट बनेगा हमारा, तो डेढ़ इंच हमको ऊपर साइड लेना है और जितनी भी तैयार रखनी है हमको बेल्ट उतना हम ये ले लेंगे, हाफ इंच और प्लस करके लेंगे। अब ये हमारी बेल्ट तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स अब हम लोग सिलाई करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने जो सेंटर पार्ट कट किया था और जो कली कट किया था उनको जोड़ लेंगे। तो जैसे हमने अभी रख के दिखाया था सेम वैसे ही हमको जोड़ लेना है। तो ये मैं उनको जोड़ लेती हूँ। फ्रेंड्स मेरे मशीन के पास इतना ज़्यादा स्पेस नहीं है कि मैं आप लोगों को इसमें पूरा कपड़ा दिखा पाती, इसीलिए मैंने आप लोगों को पहले फैला के दिखा दिया था कि इसे कैसे जोड़ना है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो ऐसे ही पूरा हमको जोड़ लेना है दोनों साइड कलियों को, और बीच में ही सेंटर रखना है और उल्टा सीधा कपड़ा अपना देख के ही जोड़ जोड़ना है दोनों कलियों का और सेंटर पार्ट का। तो ये मैंने इसकी सिलाई कर ली है, दोनों को जोड़ लिया है। सेम ऐसे ही हमें दूसरे पैर वाले को भी जोड़ लेना है। ये मैंने दूसरे पैर को भी बना लिया है। और अब हम इसका जो हमने आसन कट किया था, तो एक कली का और दूसरे पैर का और एक पैर का दोनों के आसन ऐसे जोड़ लेंगे दोनों के। तो उल्टे साइड ही हमको जोड़ना है, ऐसे हम इनके आसन जोड़ लेते हैं। तो ये मैंने आसन भी जोड़ लिया है फ्रेंड्स। अब इनके आसन जोड़ने के बाद अब हम लोग बेल्ट तैयार कर लेते हैं।
तो बेल्ट तैयार करने के लिए जो हमने कट किया था, उसको सबसे पहले हमने ये बीच का तो हमारा एक साइड से ही केवल कट था, इसको हम ऐसे जोड़ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने जोड़ लिया है, सेम ऐसे ही जोड़ लेना है। इसके बाद ये जो हमारा कपड़ा है, जो इधर उधर हमारे सिलाई से कपड़ा निकला हुआ है, तो दोनों को एक इस साइड और एक इस साइड दोनों को ऐसे लगा के हमको फिर से एक बार सिलाई लगा लेनी है। तो मैं सिलाई लगा के आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सिलाई लगा ली है, आपको पास से दिखा देती हूँ। ये जो हमारा कपड़ा इधर था तो इधर वाला हमने इधर सिलाई लगा दी है और इधर वाला इधर। इस तरह से हमको सिलाई लगा लेनी है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद सिलाई लगाने के बाद ऊपर की तरफ से ऐसे फोल्ड करना है। ये हमको अपना बेल्ट बनाना है, यानी कि नारा डालने के लिए जो हमें बेल्ट बनाना होता है, ऐसे ही पूरे में गोलाई करके हमको ऐसे सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। तो फ्रेंड्स, ये हमें उल्टा साइड ही सिलाई लगानी होती है। फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, इसको बिल्कुल सेंटर से सेंटर मिलाएंगे और ऐसे कट लगा लेंगे। तो इससे क्या होगा, हम जब चुन्नट डालेंगे अपने प्लेट में तब हमको सिलाई लगाने में बहुत आसानी रहेगी। तो अब देखो, हमको ऐसे ही हमको सिलाई लगानी है, यानी कि ऐसे चुन्नट डाल डाल के ऐसे पूरे में एडजस्ट करना है। तो चलिए अब हम सिलाई कैसे लगाते हैं बताते हैं। सबसे पहले हमको ऐसे बेल्ट को बिल्कुल उल्ट सीधा साइड में रखना है, यानी कि ये हमारा सबसे पीछे का पार्ट है जो हमारा कट लगा हुआ है, पीछे का पार्ट है। और पीछे का पार्ट में ही हमको ऐसे जो हमारा आसन वाला कपड़ा था, जो बिल्कुल आसन के पास से ही हमको यहाँ पे सिलाई लगानी है। इस इधर उधर बिल्कुल भी ना हो, नहीं तो फिर हमारा घेरा बहुत ही ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमको ऐसे आसन के पास ही रखना है और इधर एक इधर साइड और एक उधर साइड से ऐसे प्लेट डाल लेनी है। ऐसे प्लेट डालने के बाद अब हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। सेम ऐसे ही हमको सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स, ये हमने सिलाई लगा ली है। इससे क्या होता है, जब भी हम बैठते उठते हैं तो कोई भी परेशानी नहीं होती है। अब हम आगे साइड आ जाएंगे, उतना उधर दो प्लेट डाल के सीधे हम आगे साइड आ जाएंगे। उधर अब हम कुछ नहीं करेंगे। आगे साइड आने के बाद हमको बिल्कुल सेंटर से अपना आसन मिलाना है, जो हमारी बेल्ट का सेंटर है और आगे का बिल्कुल वहीं से, और इतने में एक अंगुल ज़्यादा से ज़्यादा बस सिलाई लगानी है। इसके बाद अब हम प्लेट डालते हुए सिलाई लगाएंगे। तो आपको प्लेट पूरे में बराबर डालनी है। जितनी आप पहली वाली प्लेट डालोगे, जितनी चौड़ी, उतनी ही हमको पूरे में प्लेट डालनी है, यानी कि ये चुन्नट हमको पूरे में उतने ही बनाना है। आप कोई भी पतली चीज़ ले सकते हो जिससे कि हमारी प्लेट बहुत ही फिनिशिंग के साथ में बने और ऐसे।
तो फ्रेंड्स, एक प्लेट बनाने के बाद इसमें हम तीन चार धागे मशीन के चला लेंगे। इससे हमारी प्लेट इधर उधर नहीं होगी, नहीं तो फिर वो बिगड़ जाएगी, दोबारा से फिर बनानी पड़ेगी। अब हम उसमें ज़्यादा पूरे में प्लेट में सिलाई नहीं लगाएंगे, फिर से ऐसे प्लेट बना के फिर दोबारा वाली प्लेट बनाने के बाद ऐसे अब हम सिलाई लगाएंगे। तो जब हमारी सुई फिर से दूसरी वाली प्लेट में आ जाएगी तब हम रुक के दूसरी वाली प्लेट बनाएंगे। तो ऐसे ही प्रोसेस हमें पूरे प्लेट में करना है, पूरे सलवार में ऐसे ही बनाते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग आ गए हैं पीछे वाले सेंटर पे, यानी कि बैक में जो हमने अभी प्लेट डाली थी सबसे पहले। तो अब हमको वहीं पे आके सेम वैसे ही उधर से हमने तो उधर साइड से प्लेट डाली, अब हमको प्लेट मोड़ देनी है इधर से। अब हम इस तरह से अपोजिट साइड में ऐसे प्लेट डालते हुए जाएंगे, जैसे हमने उसमें दोनों में दो प्लेट डाली थी, एक उस साइड में और एक इस साइड में। तो ऐसे ही अपोजिट साइड में हमको प्लेट अब इस तरह से डालना है और पूरी कंप्लीट कर लेना है। तो ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। दोनों साइड में हमारी अपोजिट साइड में प्लेट पड़ी है, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब हम इधर साइड से ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे। ऊपर की साइड हमें जो भी मार्जिन वाला कपड़ा था ऊपर कर देना है और बिल्कुल ऐसे सिलाई लगा लेनी है इस तरह। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग मोहरी बनाने के लिए बकरम लेंगे। जितनी भी हमको मोहरी चाहिए उसमें से एक इंच प्लस करेंगे, प्लस करके ऐसे ले लेंगे और चौड़ाई आपको जितनी चाहिए मोहरी की वो ले लेंगे। तो ऐसे हमको बकरम निकाल लेना है दोनों पैरों के लिए और सेम इतना ही हमको कपड़ा भी निकाल लेना है। तो ये मैंने पेपर पेस्टिंग वाला लिया है, यानी कि ये बकरम हमारा चिपकाने वाला है। अब मैं इसको चिपका लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इनको चिपका लिया है, आप देख सकते हो। अब इनको चिपकाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद एक साइड से ऐसे हम सिलाई लगा देंगे। पूरे में हमको सिलाई लगा लेनी है एक बार और एक साइड हम नहीं लगाएंगे, उसको जब हम सलवार में जोड़ेंगे तब लगाएंगे। दोनों पैर के बकरम को हमको ऐसे ही कंप्लीट कर लेना है। अब जो भी कपड़ा निकला हुआ था अब हम मोहरी वाले कपड़े पे ऐसे लगा के इसकी सिलाई कर लेंगे। तो हमको बकरम के ऊपर नहीं चलानी है मशीन, बिल्कुल साइड से चलानी है। अब हम बिल्कुल साइड से चलाने के बाद ऊपर की तरफ फिर ऐसे एक बार मशीन चला लेंगे और इसको ऐसे पलट लेंगे। पलटने के बाद आपको जितनी भी सिलाई लगानी है वो सिलाई लगा लो। ऐसे हमको पूरी मोहरी बना लेनी है, कंप्लीट कर लेनी है फ्रेंड्स।
सेम ऐसे ही दूसरे पैर वाली भी मोहरी हमको ऐसे ही कंप्लीट करनी है। तो ऐसे मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब हमको एक साइड से सिलाई लगाते हुए जाना है। तो आपको जितनी भी मोहरी रखनी है फिर से एक बार नाप लो, जैसे कि छः इंच की रखनी है तो यहाँ पे हमने ऐसे निशान लगाया, छः इंच इंची टेप से नापा और यहीं से अब हम सिलाई लगाते हुए पूरे में चले जाएंगे। तो अब हम सिलाई लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स उधर से एक साइड से हमको सिलाई लगाते हुए बिल्कुल दूसरी वाले बॉटम की तरफ आना है। इसके बाद जितनी बॉटम हमने उसकी रखी है सेम उतनी ही बॉटम हमको, यानी कि मोहरी उतना ही रखना है। इधर भी सेम उतने पे ही निशान लगा के ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारा सलवार कंप्लीट हो गया है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना। Thank you.